हेलो बच्चों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Diyash Kumar में फिर से एक बार स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग ऊर्जा के स्रोत चैप्टर से एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। तो देखिए, हमारे पास आज का जो प्रश्न है यह कुछ इस प्रकार से है। जैव मात्रा तथा ऊर्जा स्रोत के रूप में जल विद्युत की तुलना कीजिए और उनमें अंतर लिखिए। आपको यहाँ पर क्या करना है, जैव मात्रा और ऊर्जा स्रोत के रूप में जल विद्युत के बीच आपको तुलना करना है, यानी दोनों में देखना है क्या अंतर है, क्या विभेद है, क्या डिफरेंस है। बात समझ रहे हैं? तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जब भी आप अंतर करेंगे, जब भी तुलना करेंगे या फिर जब भी आप डिफरेंस करेंगे, तो देखिए तुलना, अंतर, difference या फिर विभेद सब एक चीज़ है। और ये जो तुलना, difference, विभेद जो होता है यह किन्हीं दो चीज़ों के ऊपर होता है। हमेशा तुलना जो होगा यह दो चीज़ों पर होगा। जैसे कि यहाँ पर जैव मात्रा और जल विद्युत है, तो इन दोनों के बीच करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, बीच में एक लकीर देंगे और एक साइड में जैव ऊर्जा लिखेंगे और एक साइड में जल विद्युत लिखेंगे। अब एक साइड में हम लोग जैव ऊर्जा के बारे में बताएंगे और एक साइड में हम लोग जल विद्युत के बारे में बताएंगे। तो देखिए, पहला, जैव मात्रा एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। जैव मात्रा जो है एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। और जल विद्युत क्या है, देखिए तो जल विद्युत भी एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, यानी जैव मात्रा भी एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है और जल विद्युत भी एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। आगे देखिए अगला पॉइंट, जैव मात्रा के उपयोग से वायु प्रदूषित होती है। जैव मात्रा जो है, अगर जैव मात्रा का अगर हम लोग देखें तो जैव मात्रा के उपयोग से क्या होती है, वायु प्रदूषित होती है। ठीक है, जल विद्युत से देखा जाए तो इसमें किसी प्रकार की प्रदूषण नहीं होती है, यानी जल विद्युत में किसी भी प्रकार का कोई भी प्रदूषण नहीं होता है। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। तो चलिए अब हम लोग अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। हमारे पास अगला पॉइंट कुछ इस प्रकार से है, जैव मात्रा के उपयोग से पर्यावरण असंतुलन उत्पन्न नहीं होती है। देखिए, अगर हम लोग जैव मात्रा का उपयोग करेंगे तो इससे पर्यावरण पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, यानी पर्यावरण का जो संतुलन है वह बना रहेगा। ठीक है, यानी पर्यावरण असंतुलन उत्पन्न नहीं होता है। और जल विद्युत में देखा जाए तो जल विद्युत प्राप्त करने के लिए बनाए गए बांधों यानी कि डैम द्वारा पर्यावरणीय असंतुलन उत्पन्न हो सकता है। देखिए, जल विद्युत प्राप्त करने के लिए हमको डैम बनाना पड़ेगा, बांध बनाना पड़ेगा, और जिसके द्वारा पर्यावरणीय असंतुलन उत्पन्न हो सकता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं। अब अगर हम लोग अगला पॉइंट देखें तो देखिए, जैव मात्रा सस्ती होती है, यानी जो जैव मात्रा होती है ना वह सस्ती होती है, और जल विद्युत महंगा होता है, और जो जल विद्युत होता है वह महंगा होता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने जैव मात्रा और जल विद्युत के बीच के difference को देखा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.